अस्सलाम वालेकुम जी। सो लास्ट लेसन में वी डिसाइडेड कि हम इस स्केच के साथ जाएंगे और इसको इलस्ट्रेट करेंगे। तो जो स्केच अभी तक हमने किए थे ये हमने ख़ुद से इमेजिन करके किए थे, वी जस्ट एक्सपेरिमेंटेड। तो सबसे एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि अगर आप स्केच कर रहे हैं और आपके लिए कोई थोड़ी सी मुश्किल हो रही है sketching के लिए, uh, आप sketching में बहुत अच्छे नहीं हैं और you need to sketch the leaves, तो मैं यहाँ पे सिर्फ लीफ लिखता हूँ और गूगल पे जाके इमेजेस ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे लीफ नज़र आएंगे, राइट। तो आप इसमें से लीफ को यूज़ कर सकते हैं और उसको स्केच कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ से जैसा कि हम कोई स्केच करने जा रहे हैं और आपने उस स्केच के अंदर कुछ इस तरह के लीव्स को यूज़ करना है, जैसा कि ये वाला, ठीक है। इसको मैं कर लेता हूँ सेव इमेज एज डेस्कटॉप, इसको सेव कर लेते हैं, ठीक है। और इसको ओपन करते हैं जी फ़ोटोशॉप के अंदर। लेयर्स में जाके इस लेयर को लॉक कर लेते हैं, एक न्यू लेयर क्रिएट करते हैं और अपना ब्रश लेके इसको स्केच करते हैं। तो अगर आपको थोड़ी सी मुश्किल हो रही है कि आप कुछ इस तरह की शेप चाह रहे हैं लेकिन sketching में you are not very good, so उसके लिए इट्स इम्पॉर्टेंट कि आप कोई इमेज गूगल से उठाएं और उसको इलस्ट्रेट कर लें, उसको पहले स्केच कर लें और उसके बाद हम उसको इलस्ट्रेट कर लेंगे, ठीक है। तो फॉर एग्ज़ाम्पल इसको हम लोग स्टार्ट कर दें। तो जैसे कि just to get an idea कि आप जो चीज़ चाह रहे हैं वो आपको मिलेगी भी या नहीं मिलेगी, या वो कैसी नज़र आएगी आपको logo design के अंदर, या अगर आप कोई इलस्ट्रेशन डिज़ाइन कर रहे हैं या और कोई सिमिलर चीज़ है। तो sketching के लिए इम्पॉर्टेंट है कि आप थोड़ी सी हेल्प ले लें इमेजेस से, राइट। सो इसको हम, मैं ज़रा जल्दी में करूँ, so this is not going to be a very accurate sketch, लेकिन you will get an idea, ठीक है जी। यहाँ से हम इस लेयर को ज़रा हाइड करते हैं और इसको वाइट बैकग्राउंड के ऊपर देखते हैं कि हाउ इट लुक्स। तो हमारे पास ये एक रिज़ल्ट है, आप इस रिज़ल्ट को मूव कर सकते हैं और इसको Illustrator में जाके मज़ीद वेक्टराइज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो इसी तरह अगर आपको कोई और फॉर एग्ज़ाम्पल लीफ का डिज़ाइन चाहिए, so you do not know कि उसकी जो विड्थ है वो मिडल से कितनी होती है और बिल्कुल टॉप से और बॉटम से क्या उसका रिज़ल्ट होता है। सो इसको हम यहाँ पे कॉपी करते हैं, इसको यहाँ पे पेस्ट करते हैं, इसको सेव कर लेते हैं, सेव एज, इमेज को सेव किया।
इसको ड्रैग करके यहाँ पे ओपन कर लेते हैं, ठीक है। और इसके बाद हम लोग इसको स्केच कर सकते हैं। तो बड़ा रफ सा एक स्केच करते हैं। So you will get an idea कि जो लीफ की शेप है वो किस तरह से होती है। सो आप इस शेप को यूज़ कर सकते हैं मज़ीद अपने स्केच को रिफ़ाइन करते हुए, ठीक है। तो रिफाइनमेंट के लिए मैं यहाँ से इसकी ओपेसिटी कम कर लेता हूँ या उसका मैं कलर ग्रे कर लेता हूँ। तो आप इसको मज़ीद रिफ़ाइन कर सकते हैं, जो भी आपको आइडिया चाहिए, ठीक है। दोबारा से इसको ऑन कर लेते हैं और इसके ऊपर मैं थोड़ा सा स्केच कर लेता हूँ, ठीक है। So you will get you will get a better idea कि किस तरह से स्केचेस किए जाते हैं। तो आपका जो स्केच है वो थोड़ा सा मज़ीद एक्यूरेट हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप अपनी चीज़ों को स्केच आउट कर सकते हैं। तो हम इसको Illustrator में लेके जाते हैं। आ, इसको मैं यहाँ से जी सेलेक्ट करता हूँ, इसको मैं कंट्रोल सी कर रहा हूँ फ़ोटोशॉप के अंदर। मैं वापस आता हूँ जी Illustrator के अंदर और इसको यहाँ पे आके हम लोग पेस्ट करते हैं, ठीक है। तो ये मेरा जो स्केच है वो Illustrator में आ गया। इसके बाद हम लेयर्स में जाके इसको लॉक कर लेते हैं और इसके बाद हम इसको इलस्ट्रेट करेंगे। सो ये एक थोड़ा सा प्रोसेस था कि अगर आप sketching में बहुत अच्छे नहीं हैं तो आप गूगल से जाके इमेजेस डाउनलोड कर सकते हैं और उसको अपने स्केचेस में यूज़ कर सकते हैं। तो this is how you can create sketches. अब नेक्स्ट लेसन में इसको हम वेक्टराइज़ करेंगे, इसको इलस्ट्रेट करेंगे और उसके बाद हम इसके मल्टीपल वर्जन्स बनाएंगे। So see you in the next lesson. Thank you so much.